प्रतिनीधी मंडल ने मुख्यमंत्री भुपेश बगहिल से उनके भिलाई स्थित निवास पर मुलाकात की। उन्होंने प्रतिनीधी मंडल ने कहा कि यदि सीरपूर और प्रग्यागिरी में सुविधाय विक्सित की जाए तो ये दोनों स्थल जापानी परियाटकों के लिए बड़े आकर्शन का केंद्र बन सकते हैं। उन्होंने सीरपूर के नस्दीक हैलिपैड निर्मान की अविशक्ता बताते हुए कहा है कि इससे जापान के परियाटक दो दिनों में सीरपूर का भ्रमन कर वापस जापान लोट सकेंगे। और उनके समय की बच्चत होगी। प्रतिनीधी मंडल ने मुख्यमंद्री को बताया कि जापान के लोग भारत से प्यार करते हैं। जब हम भारत आते हैं तो भारत की धरती को प्रणाम करते हैं। और जब हम जापान जाते हैं तब भारत भूमी के पावन मिट्टी जापान लेकर जाते हैं। मुख्यमंद्री ने जापानी प्रतिनीधी मंडल को कहा कि छतिस गड़ के सिरपूर में बहुत धर्म की पुरा तत्विक संपदा दुनिया के लिए अनमोल धरोहर है। यहां अनेक बहुत विहार और भगवान बुद्ध की प्रतिमाय मिली है। मुख्यमंद्री ने बताया कि सिरपूर में बहुत अचारिया नागरजुन निवास करते थे और चीनी यात्री हनसांग सिरपूर आये थे। जिनोंने भारतिय अतिहास को चीनी भाशा में लिखकर भगवान बुद्ध के शांती एवं भाईचारा के संदेश को दुनिया में फैलाया और भारतिय अतिहास को बचा कर रखा। आप लोग सिरपूर की यात्रा करे और सिरपूर का अध्यान करे।